अलवर्शेर कोतवाली थाना इलाके की रहने वाली एक 17 वर्षे शात्रा दो दिन पहले जीडी कॉलेज जाने के बाद लापता हो गए थी। उस शात्रा को आकाश्वानी के पास एक कुए से गायल अवस्ता में बरामत किया गया है। की गुमशुत्की की रिपोर्ट कोतवाली में दर्स कराई गई थी। के में लगे CCTV फुटेज को खंगाला तो लड़की अपने जीडा के साथ जाती दिखी। इसी आधार पर जीडा से पूश्टाज की तो पता चला कि उससे लड़की का गला खोट कर कुए में फेक दिया था। इसके बाद NDRF और FSL टीम की सहायता से मंगल विहार इस्तितनगर विकास न्यास के खाली फ्लॉट में बने कुए से उस लड़की को निकाला देखा कि लड़की की सांसे चल रही थी। संबन में आरोपी जीजा को इरासत में ले पूश्टा जारी है। पुलिस इससे प्रेम प्रसंग से जुड़ा मामला मान रही है। प्यारंबिक पूश्टास में अंदाजा लगाया जा रहा है कि शात्रा और उसके जीजा के बीच प्रेम संबन थे। लड़की शादी करने का दबाव बना रही थी। इसलिए उसके जीजा ने गला घोट दिया। और मैं जानकर जीजा ने उसे कुए में पटक दिया। कुए में फैकने की कोशिश की है। आज जब बच्ची को महाँ पर देखनें गए तो तुरंत उसको महां से सिविल डिफेंस और फैसल की मदद से बाहर निकाला। और बच्ची अभी जिन्दा है। उसकी सासें चल रही है। और तुरंत उसको यहां पर जी एच लेकर आई है पुलस। और हमें खोद हूँ यहां पर परीजनों से भी बात कर ली है और अभी इसको आईस्यू में शिफ्ट कर रहे हैं। और होपफुली इसको भेतर ट्रीटमेंट देखे बच्ची की हम जान जो है वो हमारी पहली प्राइरिटी अभी आई के बच्ची की जान जो है वो सही सलामत बच सके तो मदम इसमें जो जिन्नों ने यह बताया था वो हमारे पास राउंड अप है जी पेंड है और उनसे आ